अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप? मैं alhumdulillah बिल्कुल ठीक ठाक, फिट फाट, मज़े में, आप सबकी दुआओं के साथ और सबकी बहुत ही खूबसूरत कमेंट्स के साथ आप सबका thank you कर रही हूँ कि आपने इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं मेरी वीडियो में। और आज आपके लिए एक नया व्लॉग लाई हूँ, ईद का व्लॉग। मैं जा रही हूँ अपने अब्बू के पास और ये साथ मेरे आपने देखा होगा मेरा बेटा बैठा हुआ है और ये छोटा सा मेरा जो है ये भी मेरा बेटे जैसा है। इसको हमने 6 महीने का था तो हमारे पास आया था, हमने इसको इतना माशाल्लाह पाला है, पाल पोस के इतना बड़ा हो गया है माशाल्लाह माशाल्लाह। ये बहुत क्यूट है माशाल्लाह से, इसकी बातें भी सुनने वाली होती हैं, लेकिन बस मैंने अभी इसलिए रिकॉर्ड नहीं कर पाई क्योंकि मैं साथ इसमें म्यूज़िक चल रहा था गाड़ी में। तो बस ये हम लोग सब जा रहे तो आपको अपना बोरी बिस्तर दिखा रही हूँ। जब बच्चे साथ जाते हैं तो आपको इतना सब कुछ लेके जाना होता है, आप बच्चों के साथ जाते हैं तो बच्चों के बैग जाते हैं। देखिए कितना फ़न कर रहे थे हम लोग माशाल्लाह, इसको हंसा रहे थे, ये हंस रहा था। इसका नाम हसनैन है, हम इसको प्यार से बबली बोलते हैं, कोई मिट्ठू बोलता है। तो ये माशाल्लाह बहुत क्यूट है, इसकी बातें भी इसकी तरह क्यूट है। बस ऐसे ही हमारा सफ़र चलता रहा, चलते ही चलते सफ़र ख़त्म हो गया और सफ़र ख़त्म होगा तो हमारा घर आ जाएगा, वो मैं आपको दिखा रही हूँ, आप देखते जाइए। और हम घर आ गए और आते ही हमें मिठाई पे हमने अपना सबसे पहला काम हमने मिठाई पे अटैक कर दिया। और मैं आपको दिखा रही थी ये आप लोगों के लिए है रसगुल्ला, और मैं इन्हें खिला रही थी, ये नहीं खा रहे थे, यार मुझे ये नहीं पसंद, तो मैं फिर इनको नहीं दिया, मैंने अपने ये लाडले को दिया। इन्होंने आते ही अपने कपड़े उतार दिए थे क्योंकि गर्मी थी, तो मैंने थोड़ी देर के लिए इन्हें छोड़ दिया। और ये माशाल्लाह माशाल्लाह मेरा बहुत प्यारा भतीजा है, हुज़ैफ़ा नाम है इनका। देखिए इसको कितनी ज़ोरों से भूख लग रही थी, कितना ये हाथ को अपने खा रहा था, मैं हटा रही थी और ये अपने हाथ को चूस रहे थे बार बार मुंह में डाल के। माशाल्लाह कह दीजिएगा आप, बहुत क्यूट है माशाल्लाह से। देखिए इनकी मस्तियाँ, देखिए इसकी शरारतें, कैसे कैसे शरारतें कर रहे थे ये। और बस उसके बाद मैं आ गई थी रूम में, दूसरे सेकंड रूम में, जहाँ एसी था, एसी चल रहा था और बच्चे एंजॉय कर रहे थे। आप सब देखते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह बच्चे खूब एंजॉय करा बच्चों ने, कोई कहाँ बैठा है कोई कहाँ बैठा है, इसी तरह सब चलता रहा। और साथ ही साथ ही देखिए मेरे भाई को, ये आप लोगों को भी मिठाई खिला रहे हैं। और साथ ही मेरे हस्बैंड बैठे हैं, जो सब कहते हैं आपके हस्बैंड बहुत कम आते हैं व्लॉग में, आज मैंने उनको ले लिया, आप लोग सब देख सकते हो। वो बहुत शर्माते हैं इसलिए कम कम आते हैं मेरे व्लॉग में। ये देखिए अभी भी कह रहे थे बस कर दो बस कर दो। बस देखिए एसी ऑन है और सब अपना अपना सब इंजॉय कर रहे थे, सब एसी वाले रूम में थे, सब माशाल्लाह बहुत खुश थे।
और ये देखिए आप इसका फ़न देखिए और इसका डांस देखें, कितना माशाल्लाह खुश था ये, इतने अच्छे से डांस कर रहा था, इंटरटेन कर रहा है आप लोगों को। और मेरा बेटा माशाल्लाह से खुश हो रहा था इनका डांस देख के। देखिए कितना हंस रहा है माशाल्लाह से। ये माशाल्लाह बड़ा हो गया, छोटा सा होता था हम इसको लेके हम लोग घूमते थे, अब ये माशाल्लाह बड़े हो गए हैं। ये देखिए कितना अच्छा डांस कर रहे हैं। सब बच्चे अपने अपना एंटरटेन कर रहे हैं, सब एक अपने अपने तरीके। उसके बाद बस हम लोग बाहर आ गए थे। ये बाहर का हमारा एरिया है और ये मेरे भाई खड़े हुए हैं, बड़े भाई, और मेरे अब्बू बैठे हुए हैं गेट के पास। और ये बच्चों की जो मस्तियाँ थी, वो बच्चे बाहर से अंदर आने को तैयार नहीं थे। जब ये लोगों को इतनी जगह बड़ी मिल गई खेलने को तो ये सब खेल कूद कर रहे थे। इन्होंने बोला हम यहीं खेलेंगे, हमें अंदर नहीं लेके जाओ, लेकिन हम लोगों को अंदर भी लाना था। आप लोग देखते रहिएगा। मेरा बेटा ही सबसे ज़्यादा मना कर रहा था कि मैं नहीं जाऊंगा अंदर, मैं आपको भी दिखाऊंगी। यहाँ बहुत खुश थे क्योंकि बच्चों को इतनी बड़ी जगह मिल गई थी, तो ये बहुत ज़्यादा थे कि हमें खेलने का ज़्यादा स्पेस मिल गया, हम आराम से घूमेंगे फिरेंगे। ये देखिए भागे जा रहे थे, इनको पकड़ा जा रहा था और ये भाग रहे थे बार बार। ये देखिए अपने अब्बू के साथ ये घूम रहे थे, इनके पप्पा इनको पकड़ के लेके आ रहे थे और ये लगे हुए थे अपने कामों पे। ये कहते हम नहीं आएंगे और ये भाग दौड़ चल रही थी इनकी। और इनको हम बुला रहे थे आओ ऊपर छत पे चलें, तो ये बच्चे जाने को तैयार नहीं थे। सबसे ज़्यादा मेरा ही बेटा शरारती था और कह रहा था मैं नहीं जाऊंगा। अभी आप देखिएगा मना कर रहे थे वो किस तरह मना कर रहे थे, आप लोग भी देखिएगा। ये देखिए सब चले गए बच्चे, दोनों रह गए थे। और मेरा बेटा भी आपको इशारे से बताएगा कि नहीं मैं नहीं जाऊंगा। देखें वो मना कर रहे थे छत पे नहीं जाऊंगा। और ये मेरी भांजी है माशाल्लाह से, ये भी बहुत क्यूट है और बहुत शरारती है। देखिए हम सब अंदर आ गए थे और वो मेरे साहबजादे आ नहीं रहे थे, फिर इनके पप्पा इनको गोद में उठा के ले आए और हम लोग सब छत पे आ गए। और छत का मैं आपको छत पे से व्यू दिखाऊंगी कितना अच्छा है। और बस ये मैं जा रही थी आप लोग के साथ साथ। ऊपर जाते ही मेरे भाई खड़े थे, उनको मैं छेड़ रही थी, भाई आप भी कुछ बोलो, तो बस ये भी नहीं बोलते। और देखिए शाम का आपको व्यू दिखा रही हूँ, कितना अच्छा लग रहा है, सूरज ढलने वाला था और कितना हसीन मंज़र था ये। बस इसी के साथ बस हम लोगों ने बहुत मज़ा किया। और आप लोगों को ये मैं पलंग दिखा रही हूँ, इस पर मस्तियाँ चल रही थी क्योंकि ये धूप में रखा हुआ था टूट गया था, तो दूसरा सेकंड पलंग भी रखा था, उस पर बच्चे बैठे हुए थे, तो इस पर बस फ़न कर रहे थे हम लोग बैठ के कि कौन बचता है कौन गिरता है, बस इस तरह की मस्तियाँ चल रही थी हमारी। देखिए सब बच्चे माशाल्लाह माशाल्लाह खूब खूब खेला इन लोगों ने, खूब खुश थे सब।
और मैंने खाने का क्लिप नहीं बना पाई मैं। मतलब ये होता है कि जब आप जाते हो और इतनी टाइम बाद जाते हो तो खुशी में हम भूल जाते हैं और व्लॉगिंग करना बहुत मुश्किल हो जाती है। बस अपनी बातों में हम इतने मगन हो गए थे कि सब मैं ज़्यादा शूट नहीं कर सकी। और फिर जितना किया आप लोग को मैंने आपसे शेयर किया अपना व्लॉग। जिन्होंने कहा था मैं ईद का व्लॉग दिखाइएगा, अब आप लोग कमेंट करके बताइएगा और मुझे ढेरों सारी दुआएं दीजिएगा। फिर मिलूँगी इंशाल्लाह किसी नए व्लॉग के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
इसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर।